निच्स टैटीक स्कूदर्स सब्सा सिपनींगें करीक्रिकटिस्टिक ए आम ने बारे बारे बारी तमाम kingdom से के इसके साथ कींग्टम करेंगे किंग्टम मौणिर। इंख्जरूद्स prokrotik अर्गरियसम। इसके अंदर वो तमाम अर्गरियसम जो ब्रोक्राटस ओंगे, they are made of प्रोक्राटिक सेल्स, प्रोक्राटिक सेल्स के हमने डफिनेशन दी थी, कि प्रोक्राटिक सेल्स जो वो सेल्स होते हैं, जिनके वेल्टिफाइड नुकलस नहीं होता है, नमबर वन मोनिरा और यूनिसल्लल रॉते हैं चैनल को में लिए लवार चालिanie सी ज्यादा चालि अपनी grouping बना लेते हैं ठीक है इस तरह से वह organism जो है they form chain cluster or colonies of cells बनाते है प्रोक्रोटिक सेल्स राटिकली डिफरेंट फ्रम यॉक्रोटिक सेल्स प्रोक्रोटिक सेल्स जो होते हैं वह यॉक्रोटिक सेल्स से मकमल तोर पे यकसर तोर पे मुख्लिफ होते हैं more hydrotrophs some perform photosynthesis because they are chlorophyll in their cytoplasm बहुत से hydrotrophs, hydrotrophs means वह अपनी खुराक जो है वह भुद नहीं बना सकते हैं लेकिन बहुत से ऐसी होते हैं जो अपनी खुराक बना लेते हैं क्योंकि उनके अंदर photosynthesis का process होता है within this kingdom there are two different types of organisms इसके example bacteria and cyanobacteria, bacteria and cyanobacteria तो यह kingdom monira के characteristic आ जाएंगे, सबसे पहले character जो है procrotic organism ठीक है number two unicellular होती है, some chain करते हैं cluster, chain की form में होते हैं या cluster या plunis बना लेते हैं और number three they are different from eucrotic cells से आ जाएंगे और उसके बाद some hydrotrophs हैं लेकिन कुछ ऐसे भी होती है जो के autotrophs होती हैं क्योंकि उनके अंदर chlorophyll होता है और इसके example जो है वो आजएगी bacteria and cyanobacteria students अब यहां पी यह questions यह आपको आजएगा write the characteristic of the kingdom monira ठीक है आपने इसके अंदर kingdom points की सूरत में इसके लिखने है kingdom monira के characteristic करने हैं कल इन्शाला हम वो किंजम प्रोकिस्टा के करेंगे करेंगे